नमस्कार दोस्तों, मैं अमित जांगड़ा स्वागत करता हूं आपका YouTube channel general dose by AJ पर। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, सुप्रीम कोर्ट ने कल फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स को कंडक्ट करवाने के लिए हरी झंडी दे दी है। तो दोस्तों, जैसे ही ये फैसला आया, उसके बाद छात्र संगठन देश भर के अंदर सक्रिय हो गए और उन्होंने ज़बरदस्त विरोध प्रदर्शन सरकार के खिलाफ किया। देखिए दोस्तों, बिना परीक्षा प्रमोशन नहीं, फाइनल ईयर छात्रों को परीक्षा देनी ही होगी। सुप्रीम कोर्ट की दो टूक, राज्यों को परीक्षाएं स्थगित करने या बिना परीक्षा पास करने का हक नहीं। कोरोना के चलते परीक्षा टालनी है तो राज्यों को UGC में आवेदन करना होगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा, सुप्रीम कोर्ट ने ये थोड़ी सी राहत राज्यों को दी थी। अगर वो चाहते हैं कि फाइनल ईयर की परीक्षाएं ना हो, अगर वो सक्षम नहीं है परीक्षाओं को करवाने में, तो वो UGC को आवेदन कर सकते हैं। ये थोड़ा सा राहत भरा कार्य है सुप्रीम कोर्ट ने कल किया था। UGC ने 30 सितंबर तक ग्रेजुएशन की परीक्षाएं कराने का निर्देश जारी किया है। सुप्रीम कोर्ट ने देश भर के कॉलेज और यूनिवर्सिटी में ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर के छात्रों को परीक्षा से राहत देने से इनकार कर दिया है। कोर्ट ने UGC के पक्ष में शुक्रवार को फैसला देते हुए स्पष्ट किया कि फाइनल ईयर के छात्रों को पास होने के लिए परीक्षा देनी ही होगी। UGC ने 30 सितंबर तक परीक्षाएं कराने के निर्देश दिए थे। हालांकि कोर्ट ने कहा कि राज्य सरकारें परीक्षाएं टालना चाहती हैं तो वे UGC को आवेदन कर नई तारीखें तय कर सकती हैं। विभिन्न राज्यों ने कोर्ट से मांग की थी कि छात्रों को बिना परीक्षा पास किया जाए। महाराष्ट्र और दिल्ली सरकार ने तो परीक्षाएं रद्द करने के आदेश भी जारी कर दिए थे। इस पर UGC ने आपत्ति जताते हुए कोर्ट में कहा था कि सरकारों को UGC के अधिकार क्षेत्र में दखल देने का अधिकार नहीं है। कोर्ट ने छात्रों की उन दलीलों को भी खारिज कर दिया जिसमें कहा गया था कि UGC की guidelines भेदभाव करने वाली हैं, इसमें छात्रों के मौलिक अधिकारों का हनन होता है। तो दोस्तों, ये सारी की सारी बातें कल सुप्रीम कोर्ट के अंदर हुई हैं और जितनी भी याचिकाएं फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स को कैंसिल करने के लिए लगाई गई थी, उन सभी याचिकाओं को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। परीक्षा कराने के केंद्र के निर्णय के खिलाफ कांग्रेस ने शुक्रवार को एक दिनी देशव्यापी प्रदर्शन किया। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने लोगों से अपील की कि वे छात्रों की सुरक्षा के लिए आवाज़ उठाएं। यूपी में समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने कई जगह प्रदर्शन किए। आम आदमी पार्टी ने दिल्ली और यूपी में प्रदर्शन किए। तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने कोलकाता समेत कई जगह प्रदर्शन कर नीट जेई टालने की मांग की। तो दोस्तों, ये पूरा का पूरा घमासान पूरे देश के अंदर हम लोगों को कल देखने को मिला। ये सभी के सभी लोग अब अपनी राजनीति पर उतर आए हैं, चाहे वो पक्ष हो चाहे विपक्ष हो। सरकार चाहती है कि परीक्षाओं को करवाया जाए और विपक्ष है उसको तो सिर्फ और सिर्फ सरकारों का विरोध करना है, तो इसीलिए वो छात्रों के पक्ष में खड़े हैं। सीधी सी बात होती दोस्तों, अगर कांग्रेस की सरकार यहाँ पर होती तो परीक्षाओं को करवाने के लिए राजी होती और भाजपा इसके लिए विरोध कर रही होती। तो दोस्तों कोई बड़ी बात नहीं है ये। आगे देखिए, नीट जेई टलवाने गैर भाजपा राज्यों के छह मंत्री सुप्रीम कोर्ट पहुंचे। नीट और जेई की परीक्षाएं टालने की मांग के बीच गैर भाजपा शासित राज्यों के छह मंत्रियों ने शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट का रुख किया। इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर पुनर्विचार की मांग की। कोर्ट ने नीट जेई टालने की मांग खारिज कर दी थी। संयुक्त याचिका दायर करने वाले राज्यों में पश्चिम बंगाल, पंजाब, महाराष्ट्र, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और झारखंड शामिल हैं। मालूम हो कि जेई मेंस एक से छह सितंबर तक और नीट तेरह सितंबर को होनी है। महाराष्ट्र के उच्च शिक्षा मंत्री उदय आर सामंत ने कहा, हम नहीं चाहते कि दोनों परीक्षाएं रद्द की जाएं, हम सिर्फ परीक्षाएं कुछ समय के लिए टालने की मांग कर रहे हैं। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक को पत्र लिखकर दोनों परीक्षाएं टालने की मांग की है। उन्होंने राष्ट्रपति से भी हस्तक्षेप करने की मांग की है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा, राज्य सरकार नीट जेई परीक्षाएं करवाने के पक्ष में है। राज्य में 9 अगस्त को 5 लाख छात्रों ने बीएड की परीक्षाएं दी हैं। कोरोना का कोई मामला सामने नहीं आया है। तो दोस्तों यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ पर कैसी राजनीति आपको देखने को मिल रही है। जहाँ पर भाजपा की सरकार नहीं है, सिर्फ वो राज्य इसके लिए विरोध कर रहे हैं, और जहाँ पर भाजपा की सरकार है वो इसके लिए कोई विरोध नहीं कर रहे, वो इसके पक्ष में बोल रहे हैं। जैसे कि योगी आदित्यनाथ ने कहा कि 5 लाख विद्यार्थियों ने बीएड की परीक्षाएं दी और कोई भी कोरोना का मामला देखने को नहीं मिला। आगे देखिए दोस्तों, कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने वीडियो संदेश जारी कर केंद्र सरकार से अनुरोध किया कि वह छात्रों की आवाज़ सुने और उनकी इच्छा के अनुसार काम करे, छात्रों को खतरे में नहीं डालना चाहिए। तो दोस्तों ये अब एक राजनीतिक मुद्दा बन चुका है। बाकी दोस्तों अभी फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स के लिए आपको तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि अभी ये जो भी डिसीज़न इसके ऊपर आया है वो टालने वाला नहीं है। तो दोस्तों आप अपनी तैयारी को जारी रखें, जो भी नई जानकारियाँ होंगी वो आपको प्रोवाइड करवाई जाएंगी। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।